और अब मैं बुलाने जा रही हूँ किसा ज़हरा को। जी अच्छा, ये भी बता दी चलूँ कि आज हमारे पास जितने भी कंटेस्टेंट हैं और जि-, जितने भी लोग यहाँ डिबेट करने के लिए आए हैं, इन सबका ताल्लुक हैदराबाद से है, ऐसा ही है? चलो भाई, हैदराबाद आपस में कम्पीट कर रहा है। किसा ज़हरा, आपका वक्त शुरू होता है अब, गुड लक।
किसी इरादे को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए ताकत दरकार होती है सदर आली वकार। ऐवान बाशऊर में पेश करदा उन्वान ताकत अमन की ज़मानत है। मैं तीन अहम लफ्ज़ ताकत, अमन और ज़मानत। ताकत से मुराद मुमलिकत को हासिल अस्करी, कानूनी और मुआशरती कुव्वत। अमन से मुराद ऐसे हालात जिनमें इंतशार न हो और ज़मानत से मुराद जिम्मेदारी के हैं। सबसे पहले हमें इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा कि Daur Hazir Muhammad Bin Qasim का दौर नहीं कि जहां तलवार के ज़ोर पर जंग फतह कर ली जाए, बल्कि आज सारी दुनिया इस बात पर मुत्तफिक है कि अगर वो किसी मुल्क पर हमलावर होंगे तो कहीं उसके नतीजे में वो अपना हाल हिरोशिमा और नागासाकी जैसा ना बनवा लें। यानी ताकत अमन की ज़मानत है। इसी की एक दलील ये कि हमारे मुल्क में मनाए जाने वाला यौम तकबीर, कि जिस दिन हमारा मुल्क एटमी कुव्वत बना, कि जिसके बाद हिंदुस्तान की हिम्मत ना हुई कि वो पाकिस्तान पर हमला कर सके, यानी ताकत अमन की ज़मानत है। जनाबे वाला, ताकत सिर्फ ज़ोरे बाजू का नाम नहीं, बल्कि ताकत इल्म की ताकत भी हो सकती है, टेक्नोलॉजी की ताकत भी हो सकती है, कानून की ताकत भी हो सकती है, या फिर यकजहती की ताकत भी हो सकती है। इल्म की ताकत वो कि जिसे कोई आदमी हासिल करे तो फिर इंसान बनता है, इंसान हासिल करे तो अशरफुल मखलूक़ात के मर्तबे तक जहाँ पहुँचता है। और अशरफुल मखलूक़ात वो कि जो कभी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, सिब्ते जाफ़र, इब्न हैतम, इब्न सीना, राइट ब्रदर्स, आइंस्टाइन और एडिसन बन के ये बता देता है कि ताकत अगर इल्म की भी हो तो अमन कायम कर जाती है। इसी तरह जनाबे वाला कि अगर किसी मुल्क में अमन कायम करना हो तो कानून की नाफ-, कानून की ताकत नाफिज की जाती है कि जिसके सबब चोर, लुटेरों और दहशतगर्दों को सज़ा का खौफ रहता है और मुल्क में अमन कायम रहता है। तो जनाबे वाला, मेरे मुखालिफ, मुखालिफ से आने वाले मुकर्रिरीन ताकत को जुल्म और जब्र करार देंगे कि जिस ताकत को जुल्म और जब्र करार देंगे, जबकि वो इस बात को नज़रअंदाज कर देंगे कि ताकत ही की बदौलत मुल्क में जराइम पेशा अफराद को सलाखों के पीछे पहुंचाया जाता है। ताकत ही की बदौलत सरहदों पर होने वाले हमलों को हमलों को आबादी तक आने से रोका जाता है। ताकत ही की बदौलत ईरान अमेरिका के हर हमले का मुंह तोड़ जवाब देता है। ताकत ही की बदौलत ताकत ही की बदौलत कासिम सुलेमानी, मेजर अजीज़ भट्टी, खुर्रम ज़की, मकबूल हुसैन और एतज़ाज़ हसन अमन कायम करने में कामयाब हुए और ये बता गए कि ताकत ही अमन की असल अमानत है। Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थी किसा ज़हरा और अब बुलाते हैं हैदर अली को। क्या हुआ किस्सा? हाँ किस्सा क्या हुआ? ओ तभी वो परेशान, आखिरी लफ्ज और मुफ्ती साहब ने पकड़ लिया। हाँ। <laughs>